प्यारे साथियों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel student help में। जैसे आप लोग पता है कि UP पुलिस की SI और एएसआई की जो भर्ती आ चुकी है, o level के समक्ष तो मांगा गया है डिग्री। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि o level के समक्ष कौन-कौन सी डिग्री आती हैं। अगर आपने बीसीए कर रखा है, एमसीए कर, कर रखा है, बीएससी कर रखा है, बीटेक कर रखा है और सीसीए कर रखा है, तो क्या आप लोग आवेदन कर सकते हो। और भी बहुत सारी डिग्रियाँ अगर आपने कर रखी हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि o level के समक्ष कौन-कौन सी डिग्रियाँ आती हैं। तो सो गाइस, वीडियो को पूरी देखना, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर अगर आप लोग, आप लोग नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आपको क्या होगा कि UP पुलिस यूपीएसआई से जुड़ी कोई भी अपडेट होगी तुरंत आप तक अपडेट पहुंच जाएगा। ये है UP पुलिस के यूपीएसआई और यूपीएएसआई की भर्ती का जो नोटिस जारी होता है, तो इस नोटिस में सभी चीज़ें दी गई हैं। अगर आप लोग फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हो तो सबसे पहले देख लो कि o level के समक्ष कौन-कौन सी डिग्रियाँ आती हैं, क्योंकि आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर दोगे, आप, आप फॉर्म तो अप्लाई हो जाएगा, लेकिन आपका जो फॉर्म है o level के समक्ष डिग्री नहीं होगी तो आपको फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा और जो आपकी चार सौ रुपये फीस है वो भी साथ वो ख़त्म हो जाएगी, वो आपको रिटर्न नहीं मिलेगी। तो इस भर्ती में जो है नौ सौ इक्कीस पोस्टों आपकी वैकेंसी निकली है, आप लोग देख लीजिए, देख सकते हो। और यहाँ पे आप लोग ये भी देख सकते हो कि आरक्षी, अनारक्षी, पिछड़ा वर्ग, एस सी, एस टी, इनको कितने कितने पोस्टें में डिवाइड किया गया है। तो इधर हम लोग सबसे नीचे जाएंगे। आप लोग यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये देख लो कि ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करने की जो अंतिम तिथि है वो अट्ठाईस जनवरी है। तो अट्ठाईस जनवरी के पहले पहले आवेदन कर देना और जिससे आपको कोई दिक्कत ना उठानी पड़े। तो इसी नोटिस के आप लोग सबसे नीचे वाले ऑप्शंस पे आओगे तो आपको ये एक पैराग्राफ आपको दिखेगा, ठीक है। तो इस पैराग्राफ में क्या चीज़ें हैं आपको मैं पढ़ के बता देता हूँ एक बार साथियों, पूरी जानकारी दूंगा, ए टू जेड जानकारी। कामार्किक अनुभाग टू, विषय कंप्यूटर कोर्स o level तथा उसकी समक्षता निर्धारित किए जाने के संबंध में महोदय, मतलब कि इसमें यह है कि o level के मतलब कि समक्ष कौन-कौन सी डिग्रियां जो हैं वो आती हैं। अब यहाँ पे देख लो o level के समक्ष कौन-कौन डिग्री आती हैं। अगर आपने डी ओ पी कर रखा है, डी ओ एम ए कर रखा है, ए डी सी ए कर रखा है, डी सी ए कर रखा है, तो आप लोग फॉर्म को आसानी से अप्लाई कर सकते हो। और भी बहुत सारे कोर्स हैं आप लोग कंप्यूटर में किए होंगे, A D C H, A D C P, D C A, D C F A, D S C, D C T, D I P, D S I M, D, D I S A, D I S M, D I T, D S T, D P T. आप लोग ये देख लो, इसमें बहुत सारे कोर्सेज हैं। M D C A, M D C I S M, M, M D I T, M O M S P. तो ये बहुत सारे जितने भी कोर्सेज आपको दिखा रहा हूँ मैं, ये सभी कोर्सेज जो हैं o level के समक्ष हैं। अगर आपने o level नहीं किया है तो अगर आपने ये डिग्री सभी की हैं तो ये सभी कोर्सेज जो हैं o level के समक्ष आते हैं और आप लोग फॉर्म को आसानी से अप्लाई कर सकते हो, कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ पे और भी नीचे है, मैं दिखाऊंगा साथियों। यहाँ पे चार नंबर है, आप लोग देखो, यूपी डिस्को के उत्तीर्ण एक वर्ष का DIT diploma in information technology पाठ्यक्रम उत्तीर्ण हो। और पाँच नंबर पे है स्नातक स्तर पर एक विषय के रूप में कम से कम एक वर्ष कंप्यूटर साइंस से कंप्यूटर एप्लीकेशन आपने कर रखा हो। तो यहाँ पे जब आप लोग अप्लाई करोगे तो आपके पास ये चीज़ें मांगी जाएंगी। एक वर्ष का आपके पास कंप्यूटर का कोई भी कोर्स हो तो आसानी से आप लोग यूपीएसआई और यूपीएसआई में फॉर्म को आवेदन कर सकते हो। तो सबसे इम्पोर्टेंट जो है ये छः नंबर है, ठीक है। इसी बच्चे इसी में बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं, सर मैंने तो बीएससी कर रखा है और मैंने बीटेक कर रखा है, मैंने मतलब कि एमएससी कर रखा है, मैंने बीसीए कर रखा है, क्या मैं आवेदन कर सकता हूँ? जी, आप लोग आवेदन कर सकते हो। नोटिस में आप लोग देखिए, BSc, IT, MCA, BTech, A level, B level, C level के computer courses, BCA, MSc, cyber law and security, BSc में कंप्यूटर साइंस है, कंप्यूटर एप्लीकेशन एक विषय के रूप में कम से कम।
अगर आप यूपीएसआई की तैयारी कर रहे हो तो मैं आपको एक बुक सजेस्ट करूंगा। ये बुक है चक्षु पब्लिकेशन की। इस बुक में आपको मिल जाएंगे चार सॉल्व पेपर मिल जाएंगे और तीन हज़ार दो सौ प्लस आपको बहुविकल्पी क्वेश्चन से मिल जाएंगे। और इस बुक में सीधी ये है कि इसकी स्टडी गाइड के साथ साथ इसकी जो प्रैक्टिस सेट है वो वेल एंड गुड है। आप लोग इस बुक से तैयारी करिए, आपको जो एग्जाम है निश्चिंत से क्लियर हो जाएगा।
किसी एक वर्ष, ठीक है। तो अगर आपने बीएससी कर रखा है, ये सभी चीज़ों कर सभी चीज़ कर रखी है तो आप लोग आवेदन निश्चिंत होकर करिए, आपको कोई दिक्कत सा तो नहीं होने वाली है। तो और भी सारे इसमें बहुत सारे कोर्सेज़ हैं, आप लोग देख लो। तो यहाँ पे देखिए ये कोर्सेज़ हैं। तो अगर आपने साथियों ये सभी कोर्सेज़ कर रखे हैं तो ये सभी कोर्सेज जो हैं o level के समक्ष आते हैं और आप लोग आवेदन करते इसकी तैयारी करिए और इसका जो एग्ज़ाम है आप आसानी से क्लियर करिए, ठीक है। तो अगर आपको अगर आपके पास कोई डाउट है, आप लोग कोई कन्फ्यूजन है, सर मैंने ये कोर्स कर रखा है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट छोड़ देना, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। तो साथियों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर अगर आप लोग नया हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आपको U P S I, U P S I से रिलेटेड कोई भी अपडेट हो तुरंत आप तक पहुँच जाए।